हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप करो आप सब अच्छे होंगे और आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि कैसे आप कनेक्शन को स्टेबलाइज करते हैं, ठीक है, कैसे डाटा ट्रांसफ़र होता है, कैसे आप टर्मिनेट करते हैं कनेक्शंस को। फिर हम लोग ये सीखेंगे कि यहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग क्या होता है, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग क्या होता है, WindowSize क्या होता है, फिन स्टेट और फिन फ्लैग क्या होता है। और यहाँ पर हम लोग ये सीखेंगे कि थ्री वे Handshaking क्या होती है, ठीक है, क्योंकि कनेक्शन बनाने में हमें थ्री वे Handshaking करनी पड़ती है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि डाटा कैसे ट्रांसफर हो रहा है और फिर हम देखेंगे कि इसको टर्मिनेट कैसे करना है, कि अगर हम लोग ये चाहते हैं कि क्लाइंट और सर्वर आप डाटा ना भेजें तो टर्मिनेट कैसे करते हैं, उसमें कौन-कौन से फ्लैग लगते हैं, हैं और जो फ्लैग हैं उनका क्या काम होता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमें समझना होगा मैक्सिमम सेगमेंट साइज क्या होता है। मैक्सिमम सेगमेंट साइज का मतलब ये है कि जो आपका ट्रांसपोर्ट लेयर होगी, ठीक है, उसमें जो हमारा सेगमेंट होगा, ठीक है, उसमें हेडर है, उसका जितना भी डाटा बचेगा, जो डाटा के लिए साइज होता है उसको हम लोग कहते हैं M S S, maximum segment size, ठीक है। अब देखिए ये कैलकुलेट कैसे होता है मैक्सिमम सेगमेंट साइज, ठीक है। इसके लिए मैं इसको फाइल को ऐड, एक फाइल को ऐड कर देता हूँ मैं। यहाँ पर मैंने ये देखा कि डाटा लिंक लेयर है, ठीक है, यहाँ पर हमारा टेलर ऐड हो गया, यहाँ पर हमारा हेडर ऐड है, ठीक है। ये जो डाटा पास कर रहा है इसे हम लोग क्या कहते हैं, M T U, maximum transmitted unit, ठीक है। ये किसके हिसाब से डिसाइड होती है, नेटवर्क के हिसाब से, ठीक है, कि आपका नेटवर्क किस किस हिसाब का है उस हिसाब से एम टी यू डिसाइड होता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका नेटवर्क लेयर। मान लीजिए यहाँ पर एम टी यू डिसाइड हो गया थाउजेंड बाइट, ठीक है। फिर नेटवर्क लेयर आएगा, नेटवर्क लेयर टोटल कितने का होगा, थाउजेंड बाइट का, उसमें से हेडर आ जाएगा, हेडर मान ले रहा हूँ बीस बाइट का आ गया, तो यहाँ पर जगह कितनी बची, नौ सौ अस्सी, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। ट्रांसपोर्ट लेयर आपका नेटवर्क लेयर के अंदर जाता है, आईपी के अंदर जाता है, उसके अंदर भी हमारा हेडर होता है, तो यहाँ पर इसको टोटल जगह कितनी मिलेगी, नौ सौ अस्सी, उसमें से हेडर कितने का होगा, हेडर होगा आपका ट्वेंटी का, तो बची कितनी जगह, नौ सौ साठ, तो नौ सौ साठ क्या बन गया इसका, MSS बन गया, ठीक है, मैक्सिमम सेगमेंट साइज। अब जो डाटा जाएगा वो कितने जाएगा, नौ सौ साठ बाइट का जाएगा, ठीक है। ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता था आपका WindowSize. देखिए WindowSize क्या करता है, ये बताता है कि जैसे कि हम लोग डाटा भेज रहे हैं, ठीक है, सेंडर है, सेंडर ने डाटा भेजा, रिसीवर को डाटा भेजा, ठीक है, तो रिसीवर क्या करता है, एक बफर एलोकेट कराता है अपने पास, ठीक है। ये जो बफर होता है ये क्या करेगा, सेगमेंट को अपने पास रखेगा, क्योंकि ऐसा तो नहीं होगा कि आपने डाटा भेजा तुरंत आपका डाटा प्रोसेस हो गया, ठीक है, ऐसा नहीं होता, थोड़ा बफर में रखा जाएगा फिर जाके प्रोसेस होगा, क्योंकि वहां पर हो सकता है कि आपका जो सीपीयू जो हैंडल कर रहा हो आपका रिक्वेस्ट को, वो बिजी हो, ठीक है, ठीक है, उसमें एक भी जगह ना हो आपके लिए, तो वो बफर में रखेगा। तो यहाँ पर ये बताना जरूरी होता है कि WindowSize इतना है, ठीक है। WindowSize से ये लोग क्या करते हैं, आपके जो फ्लो कंट्रोल है उसको कंट्रोल में रखते हैं, ठीक है। फ्लो कंट्रोल मतलब जो डाटा भेज रहे हैं हम उसको कंट्रोल में रखेंगे, ऐसा नहीं कि सेंडर भेजे जा रहा है, भेजे जा रहा है, भेजे जा रहा है और वहाँ वो प्रोसेस ही नहीं कर पा रहा है, प्रोसेस भी तो अपने बफर के हिसाब से करेगा, तो बफर एलोकेट करवाता है, ठीक है, हर किसी को प्रोसेस के प्रोसेस टू प्रोसेस के हिसाब से, प्रोसेस मतलब कनेक्शन के हिसाब से कह रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि प्रोसेस ही आपका रिक्वायरमेंट मांगेगा, उसी हिसाब से कनेक्शन एलोकेट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए, WindowSize और आपका MSS क्या होता है।
अब देखिए सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग देख लेते हैं, सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग क्या करता है। जब भी हम डाटा भेजते हैं ना, तो उस टाइम पे हम लोग एक सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग भेजते हैं, पहली टाइम जब कनेक्शन बनाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर वो ये बताता है कि अब मैं कनेक्शन के लिए रेडी हूँ, मैं कनेक्शन करना चाहता हूँ, ठीक है, वो रिक्वेस्ट मांग रहा है आपसे, ठीक है। फिर आप रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं तो आप सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग आप भी भेजते हैं कि हाँ मैं भी रिक्वेस्ट, मतलब मैं भी रिस्पॉन्स कर रहा हूँ और मैं भी डाटा भेजना चाहता हूँ, क्योंकि हो सकता है कि आप जो डाटा भेज रहे हो, ठीक है, आपने डाटा भेजा, ठीक है, और आपका जो रिसीवर है वो भी डाटा भेजना चाह रहा हो, ठीक है, टू वे प्रोसेस चल रही है, क्योंकि हमारा जो टीसीपी होता है वो क्या करता है, वहाँ पर टू वे कम्युनिकेशन हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर वो डाटा सेंडर, सेंड और रिसीव दोनों एक टाइम पे कर सकता है। तो यहाँ पर जो सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग होता है वो ये काम करता है कि ये बताता है कि हाँ अब क्लाइंट और सर्वर जो है वो रेडी है आपका किसके लिए, कनेक्शन बनाने के लिए, डाटा को बाहर भेजने के लिए। अगर क्लाइंट ने भेजा है सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग वन, वन करके, वन करके भेजा है, तो इसका मतलब वो भी रेडी है। अब रिस्पॉन्स आ रहा है वहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग 1 है, इसका मतलब वो रेडी है, ठीक है। और ये सिर्फ कब होता है, जब कनेक्शन स्टेबलाइज होता है, उसके बाद नहीं होगा, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट फ्लैग, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग आपको पता है कि जब एक्नॉलेजमेंट हम लोग भेजते हैं तो इसको 1 कर देते हैं। एक्नॉलेजमेंट 1 का मतलब क्या है कि वो एक्नॉलेजमेंट भेजने वाला है, इसके साथ एक्नॉलेजमेंट भी आ रही है, ठीक है। फिर होता है आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर। एक्नॉलेजमेंट फ्लैग जब 1 होगा तभी वो एक्नॉलेजमेंट नंबर को देखेगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होता है, अ, मैंने आपको बताया कि हम लोग क्या करते हैं, जैसे हमने आपका सेगमेंट भेजा, उसका एक क्या होता है, सीक्वेंस नंबर होता है। तो ये क्या करेगा, जो उसके बाद सीक्वेंस नंबर चाहिए होगा उसको मांगेगा, ठीक है। अभी देखेंगे पूरा प्रोसेस कि किस तरह से होता है। अभी मैं आपको ये बताता हूँ कि सबसे पहले टीसीपी में कनेक्शंस कैसे बनते हैं, ठीक है। उनके लिए यही दो इंपॉर्टेंट, सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग हो गया, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग हो गया, ठीक है। अभी और किसी फ्लैग की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कनेक्शन स्टेबलाइज कैसे होता है वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया एक सेंडर और एक रिसीवर, ठीक है। इसको क्लाइंट भी कह सकते हैं आप, इसको सर्वर भी कह सकते हैं। मैं इसको सेंडर कह रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर ये रिसीवर हो गया, ठीक हो गया। अब देखिए यहाँ पर इसके पास क्या होगा, सेगमेंट होगा, सेगमेंट में होगा हेडर, ठीक है, और हेडर में आपका क्या होगा, सीक्वेंस नंबर होगा। सीक्वेंस नंबर क्या बताएगा, जो आपकी स्टार्टिंग की सीक्वेंस होगी वो बताएगा। और यहाँ पर इसको हम रैंडमली चूज करते हैं, मैंने चूज कर लिया 500 है, ठीक है। और फिर यहाँ पर इसके पास होगा डाटा की, इसके ये 500 बाइट का है, ठीक है। स्टार्टिंग जो सीक्वेंस नंबर है वो 500 का है, ठीक है। इसने ये भेजेगा इसको, और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अब रिसीवर ने कैलकुलेट कर लिया है, रिसीवर कैलकुलेट करना जानता है, आप भी जानते हैं वैसे कैलकुलेट करना कि कैसे साइज निकालते हैं, ठीक है, आईपी की मदद से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये मान के चल रहा हूँ कि 100 है इसका साइज, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, सबसे पहले सीक्वेंस भेजेगा, ठीक है। सीक्वेंस नंबर कहाँ से भेजेगा, ये भेजेगा 500 500 का सीक्वेंस नंबर, क्योंकि ये पहली जो सेगमेंट आएगा, डाटा आएगा, वो कौन सा आएगा, 500 का आएगा। इसलिए पहले बताएगा कि मैं डाटा भेजूंगा तो मैं कौन सा भेजूंगा, सबसे पहले 500 का भेजूंगा, ठीक है। और इसके साथ भेजेगा सिंक्रोनाइजेशन नंबर 1, ठीक है। ये सिंक्रोनाइजेशन 1 का मतलब क्या है कि मैं डाटा कनेक्शन बनाना चाहता हूँ और मैं जब बन जाएगा कनेक्शन तो पहली जो मैं बाइट भेजूंगा, पहले जो डाटा आएगा उसका सीक्वेंस नंबर क्या होगा, 500 होगा, ठीक है, ये बताएगा। उसके साथ साथ ये बताएगा कि MSS कितना है। MSS मैंने आपको बताया अभी कि MSS क्या होता है कि कितनी लिमिट है उसकी सेगमेंट की, कितना डाटा उसमें आ सकता है, ठीक है। सिर्फ डाटा, हेडर को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सेगमेंट कितना आ सकता है उसका साइज बताएगा। मान लीजिए उसका साइज है आपका यहाँ पर इस केस में मैं मान रहा हूँ कि 200 है, 200 है, ठीक है। अब ये बोलेंगे आप कि हाँ 100 माना है, 200 माना, वो मैं भी एडजस्ट कर लूँगा, ठीक है, बताऊंगा क्यों कि मैंने क्यों 100 माना है, ठीक है। MSS मैंने यहाँ पर 200 मान लिया। फिर मैंने यहाँ पर क्या करा, इसके साथ साथ WindowSize भेजा, WindowSize, ठीक है, विंडो और एस लिखा है, WindowSize आप अच्छे से नोट कर लेंगे। WindowSize बताया मैंने कि 5000 है, बफर साइज बताया मैंने 5000 है, ठीक है। बस मुझे इतना ही बताना है, ठीक है। और MSS के लिए आप सोच रहे होंगे कि हेडर हमारे पास जो है उसमें तो MSS है ही नहीं, तो MSS कहाँ से आता है? MSS आता है आपका ऑप्शन से, ऑप्शन से आएगा MSS, ठीक है। ये चीज़ समझ गए। बाकी सबके लिए हमारे पास क्या है, एक पर्टिकुलर लोकेशन है, मतलब सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग के लिए जगह है, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग के लिए जगह है, ठीक है। WindowSize के लिए अपनी जगह है, ठीक है। WindowSize आपका नहीं मिल रहा है तो ये है, देखिए WindowSize ये है, WindowSize एडवर्टाइजमेंट विंडोज भी कहते हैं इसको, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर रिसीवर ये आ गया, ये सब इसने सेंडर ने ये भेज दिया, ठीक है। रिसीवर ने इसको देखा, इसने बोला ठीक है, अब ये एक्नॉलेजमेंट भेजेगा अपनी, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट भेजेगा तो इसने क्या करा, इसके पास भी अपना एक सेगमेंट है, ये भी डाटा भेजने को रेडी हो रहा है, एक हेडर है, ठीक है। और यहाँ पर जो इसने सीक्वेंस नंबर चूज किया है वो है two thousand, two thousand choose कर लिया इसने सीक्वेंस नंबर, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले क्या बताएगा, सबसे पहले बताएगा सीक्वेंस नंबर कि अगर मैं डाटा भेजूंगा तो कहाँ से भेजूंगा, 2000 से भेजूंगा अपने सीक्वेंस नंबर। और सिंक्रोनाइजेशन बिट क्या करेगा, 1 करेगा, मतलब मैं भी कनेक्शन बनाना चाहता हूँ कह रहा है, ठीक है। फिर ये भेजेगा अपना MSS, MSS मतलब होता है मैक्सिमम सेगमेंट साइज, ठीक है। अब इसका जो मैक्सिमम सेगमेंट साइज है वो 100 है, सिर्फ 100 है, तो ये भेजेगा 100। अब मैंने आपसे बोला था कि यहाँ पर डाटा 100 होगा, क्यों? अब सेंडर क्यों 100 मान रहा है, ठीक है, रिसीवर की कैपेसिटी चलो कम है, सेंडर की तो ज़्यादा है। तो यहाँ पर देखिए ऐसा नहीं होता है, क्योंकि मान लीजिए आपका ये कनेक्शन है, ठीक है, आपने कनेक्शन बनाया नेटवर्क के अंदर होगा। अब जब डाटा भेज रहे हैं तो आपके क्या आपका नेटवर्क यहाँ पास हो जाएगा? नहीं होगा, तो उसी के नेटवर्क से पास ना, और उसके नेटवर्क की कैपेसिटी से 100 है, तो आप 200 क्यों भेजेंगे? अगर वो 200 देखेगा और नेटवर्क रिसीव करेगा 200, तो क्या करेगा, फिर उसके फ्रेगमेंट करेगा, उसको तोड़ देगा, फिर उसको रीअसेंबल करेगा लास्ट में। तो ये ओवरहेड नहीं चाहिए, ओवरहेड नहीं चाहिए होगा, ठीक है, क्योंकि जाएगा तो उसके नेटवर्क से ही, ठीक है। आपने कहीं पर भेजा, मेरे पास आया, मेरे पास अगर डाटा आ रहा है, मेरे क्या कहते हैं नेटवर्क में कैपेसिटी ही नहीं है उतने डाटा लेने की, तो वो क्या करेगा, उसको फ्रेगमेंट में तोड़ देगा। फ्रेगमेंट में तोड़ने का क्या करेगा, रीअसेंबल करेगा मेरे पास पहुंचाने से पहले। तो देखिए ये ओवरहेड हो जाता है। तो इससे बढ़िया वो लोग ये डिसाइड करते हैं कि जो मिनिमम होगा MSS, सेंडर और रिसीवर के बीच में जो MSS आपका मिनिमम होगा उसी के हिसाब से सेंडर भी भेजेगा, उसी के हिसाब से रिसीवर भी भेजेगा। देखिए रिसीवर की कैपेसिटी तो सही है, अब सेंडर भी ये मानता है कि हाँ अब मैं 100 ही भेजूंगा क्योंकि मुझे पता चल गया कि हाँ तुम्हारी कैपेसिटी 100 ही लेने की है, उससे ज़्यादा लेने की नहीं है, ठीक है। और फिर ये भेजेगा WindowSize, ठीक है, WindowSize भेजेगा। WindowSize मान लीजिए इसका कितना, इसका भी आपका 8000 मान लीजिए, मैंने 8000 मान लिया, रैंडमली मांग रहा हूँ, ठीक है, 8000 मान लिया, ठीक है। अभी हम पूरा इस पर एक अलग से लेक्चर लेंगे WindowSize का कि WindowSize किस तरह से मैनेज किया जाता है। अभी हमें ये सीखना है कि कनेक्शन कैसे स्टेबलाइज होगा। सबसे पहले सीक्वेंस नंबर, ठीक है, सीक्वेंस नंबर भेजा, सिंक्रोनाइजेशन 1 भेजा, ठीक है, बिट बाइट और MSS भेजा और WindowSize भेजा, ठीक है, ये सब भेजा, ओके। आपका MSS भी बाइट में होगा, WindowSize भी बाइट में होगा, और ये भी सीक्वेंस नंबर, ये बाइट नंबर बता रहे हैं सिर्फ कि 200 उसका नंबर होगा। अब इसने रिसीव कर लिया तो ये एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। अब यहाँ से क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर सीक्वेंस, सीक्वेंस नंबर भेजेगा। सीक्वेंस नंबर कौन सा भेजेगा बताइए। अभी तक कोई भी डाटा पास नहीं हुआ, अभी सिर्फ कनेक्शन बन रहा है। तो जब हमने कनेक्शन बनाया और जब कनेक्शन बनाते हैं तो जो सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग होता है अगर वो 1 होता है तो वो क्या करता है, एक सीक्वेंस को कंज्यूम कर लेता है। क्या कर लेता है, कंज्यूम कर लेगा, ठीक है। मतलब अब जो सेंडर है वो जो सीक्वेंस भेजेगा वो 501 वाली भेजेगा। कौन सी भेजेगा, 501 वाली, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। और अब ये क्या करेगा, अब इसने ये रिसीव कर लिया है, अब इसको ये भी भेजना है कि मैं जो भेजूंगा सीक्वेंस नंबर वो 501 वाला आएगा, ठीक है। अब ये भी बताएगा कि जो तुमने भेजा था वो मैं, मैंने एक्सेप्ट कर लिया, मतलब उसकी एक्नॉलेजमेंट देगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये एक्नॉलेजमेंट देगा, यहाँ देगा ए सी के वन, ए सी के वन मतलब ये एक्नॉलेजमेंट फ्लैग इसने 1 रखा, ए सी के वन। और स्मॉल ए सी के मतलब क्या है कि एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या है, एक्नॉलेजमेंट नंबर लिख लेता हूँ यहाँ पर। एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या है, अब ये सिंक्रोनाइजेशन जो बिट होगी, सिंक्रोनाइजेशन बिट होगी सेंडर की, वो जब भेजेगा, ठीक है, उसने 1 भेजा, यहाँ पर 1 भेजा, तो ये भी क्या करेगा, इस ये 1 है तो ये भी एक सीक्वेंस कंज्यूम कर लेगा। किसका सीक्वेंस कंज्यूम करेगा, यहाँ पर रिसीवर का, मतलब 200 की 2000 की जगह क्या आएगा, 2001। तो अब ये बोल रहा है कि अब मैं 2001 को एक्सेप्ट करूंगा, जिसका सीक्वेंस नंबर 2001 होगा, ठीक है। अब देखिए, अब हमारा सेकंड पार्ट आता है कनेक्शन का। अब कनेक्शन हमारा बन गया, अब हम आता है कि डाटा कैसे ट्रांसफर होगा, ठीक है। कनेक्शन ये कंप्लीट हो चुका है यहाँ पर। तो हम सेंड कर रहे हैं डाटा, ठीक है, डाटा ट्रांसफर हो रहा है। मैंने ऐसे बताया कि ये आपके पास सेगमेंट है, ये हेडर होगा, ये सीक्वेंस नंबर क्या था इसका, हमने क्या लिया था, 500 लिया था, ठीक है।
500 लिया था, स्टार्टिंग का सीक्वेंस नंबर 500 लिया था, 501 की वो रिक्वायरमेंट मांग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो डाटा भेजा जाएगा उसके पहला सीक्वेंस का नंबर क्या होगा, 501, ठीक है। और इसका साइज मान ले रहा हूँ मैं 100 है, क्योंकि MSS हमारा 100 डिसाइड हुआ है, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि जब MSS 100 डिसाइड हो जाता है ना, तो उसके बाद जो आपका लेयर होगी, टीसीपी लेयर, जो ट्रांसपोर्ट लेयर होगी, वो क्या करेगी, वो वेट करेगी एप्लीकेशन के डाटा भेजने का। Application byte by byte data भेजेगा, ठीक है, 50 बाइट भेजा, फिर 30 बाइट, फिर 20 बाइट, ऐसे करके फुल करेगा। और जैसे ही वो फुल हो जाएगा, 100 बाइट हो जाएगा, ट्रांसपोर्ट लेयर उसको भेज देगा, ठीक है। लेकिन कभी-कभी होता है एप्लीकेशन लेयर बहुत ही टाइम लगा देता है डाटा को भेजने में, ठीक है। तो उसको जितना मिलेगा वो उतना भेज देगा, क्योंकि यहाँ पर ये क्या करेगा, डाटा के साथ या फिर डाटा का वेट करेगा। दो केसेस बनते हैं इसमें। देखिए एप्लीकेशन लेयर से डाटा आया, ठीक है, अगर कम आया, ठीक है, तो कम डाटा को भेज सकता है, या तो वो ऐसा करेगा कि पहले उसको भरने देगा और साथ में क्या करेगा, सिंपल एक एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, जिसको हम लोग कहते हैं प्योर एक्नॉलेजमेंट, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट भी आपकी दो तरीके से भेजी जाती है, ठीक है, दो तरीके से एक्नॉलेजमेंट भेजी जाती है। कैसे कैसे, एक होती है कि डाटा के साथ भेजी जा रही है, ठीक है, डाटा के साथ एक्नॉलेजमेंट भेजी जा रही है, और दूसरा होता है प्योर, प्योर एक्नॉलेजमेंट मतलब उसमें सिर्फ हेडर जा रहा है, इसमें सिर्फ क्या जाएगा, हेडर जाएगा, इसमें क्या जाएगा आपका हेडर तो जाएगा, एक्नॉलेजमेंट जाएगी हेडर के साथ, और इसमें डाटा भी जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। तो यहाँ पर से मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि हमारे पास जो सेगमेंट था उसकी पहले सीक्वेंस का नंबर क्या था, 501 था। तो ये सबसे पहले क्या करेगा, पांच सीक्वेंस भेजेगा 501, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि सर अभी आपने बोला यहाँ से 500 सिंक्रोनाइजेशन 1 था, यहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन से 501 भेज दिया, तो अब ये 502 नहीं भेजेगा, नहीं भेजेगा। क्यों? क्योंकि जब एक्नॉलेजमेंट फ्लैग आपका 1 होता है तो ये किसी भी तरह की सीक्वेंस को कंज्यूम नहीं करता, कंज्यूम नहीं करेगा। ये करेगा लेकिन ये नहीं करेगा कंज्यूम, ठीक है, कंज्यूम नहीं करता। ये आप नोट्स में लिख लीजिएगा कि एक्नॉलेजमेंट फ्लैग जब 1 होगा तो कोई भी आपका सीक्वेंस नंबर कंज्यूम नहीं होगा, और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट 0 है, ठीक है, स्टार्टिंग केस में। क्यों? क्योंकि किसी भी तरह का डाटा रिसीव ही नहीं हुआ, तो एक्नॉलेजमेंट किस बात की देंगे, तो एक्नॉलेजमेंट फ्लैग 0 होगा। यहाँ पर क्या होगा, सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग 0 होगा, क्योंकि कनेक्शन अब बन चुका है, अब सिंक्रोनाइजेशन फ्लैग की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ सीक्वेंस भेजिए इसने 501, उसके साथ क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजेगा 1 और एक्नॉलेजमेंट का नंबर भेजेगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर कौन सा भेजेगा, 2001, 2001 ही भेजा था ना पिछली बार, 2001 भेजेगा। ओके, ये चीज समझ में आ गया, ठीक है, ये चीज समझ में आ गया। और अब आप बोलेंगे कि सर एक्नॉलेजमेंट यहाँ भेज तो दिया था एक बार, तो दोबारा यहाँ क्यों भेज रहे हैं, ठीक है। तो ये एक्नॉलेजमेंट हम हर बार भेजते हैं, ठीक है, हर बार, क्योंकि मान लीजिए ये वाला कनेक्शन लॉस हो जाता, ये लॉस हो जाता, ये लॉस हो जाता, ये नहीं जाता आपका एक्नॉलेजमेंट, तो उस केस में क्या होता, उस केस में उस केस में जब आप भेज रहे हैं सीक्वेंस यहाँ पर दोबारा से, ठीक है, यहाँ पर सीक्वेंस नंबर भेजने का मतलब है यहाँ मैं डाटा भी पास कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं डाटा भी पास कर रहा हूँ। यहाँ पर ये सिर्फ एक्नॉलेजमेंट है, यहाँ डाटा पास नहीं हो रहा, यहाँ पर सिर्फ एक्नॉलेजमेंट भेज रहा है। एक्नॉलेजमेंट भेजने के पर्पज से सीक्वेंस नंबर एक्नॉलेजमेंट नंबर भेजा है और एक्नॉलेजमेंट नंबर भेजा है, सिर्फ हेडर किया है यहाँ पर, प्योर एक्नॉलेजमेंट है ये। लेकिन यहाँ पर क्या है, प्योर एक्नॉलेजमेंट नहीं है, यहाँ डाटा भी भेज रहा हूँ मैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर सीक्वेंस नंबर 501 से लेकर कितने तक के चले जाएंगे, 100 जा रहे हैं तो 599, 599 नहीं, आ, पूरे 600, 600 जाएगा ना, क्योंकि five hundred, five hundred one plus hundred कितना हो जाएगा, 501 प्लस 100 हो जाएगा 601, और उसमें से एक माइनस कर देंगे तो 600 तक का यहाँ डाटा चले जाएगा, ठीक है। वो आपका रिसीवर रिसीव कर लेता है, वो रिसीवर आपका कैलकुलेट कर लेता है कितने तक का डाटा आ गया होगा, ठीक है। तो ये सब जा रहा है, इसमें डाटा भी जा रहा है, ठीक है। और एक्नॉलेजमेंट हर बार भेजेंगे, क्यों? क्योंकि अगर ये लॉस हो गया मान लीजिए, तो जब आप एक्चुअल में डाटा भेज रहे हैं, आपको तो ये नहीं पता है ना कि जो आपने एक्नॉलेजमेंट भेजी वो रिसीव हुई नहीं हुई, ठीक है। मान लीजिए लॉस्ट हो गई, तो उस केस में यहाँ पर जब आप सीक्वेंस भेजेंगे, सीक्वेंस नंबर 501 एक्नॉलेजमेंट भी भेजेंगे, एक्नॉलेजमेंट नंबर भी भेजेंगे, तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ इसको एक्नॉलेजमेंट मिल गई है और डाटा भी आ गया है, ठीक है। वो समझ जाएगा खुद ब खुद कि जो प्योर एक्नॉलेजमेंट थी, ठीक है, वो लॉस हो चुकी है, वो समझ जाएगा, ऐसा कोई फर्स्ट नहीं होता इसके ऊपर, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, यहाँ पर से क्या करेगा, आप एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। अब एक्नॉलेजमेंट भेजेगा तो अब ये क्या भेजेगा, अब देखिए इसने कैलकुलेट कर लिया कि 501 से 601 तक आ गया, तो क्या मांगेगा सबसे पहले ये, अब जो एक्नॉलेजमेंट मांगेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर भेज रहा है, एसी के छोटा लिख रहा हूँ इसका मतलब एक्नॉलेजमेंट नंबर है, तो वो किसका मांगेगा, ये मांगेगा 601 का, क्योंकि 600 तक तो डाटा आ गया, अभी 601 को मांगेगा और अपना सीक्वेंस नंबर भेजेगा, ठीक है। हम लोग किसका सीक्वेंस नंबर मांगा था हमने, one G two zero one, two thousand one का, तो ये डाटा भेजेगा 201, ठीक है। इसका MSS भी कितना होगा, 100 ही होगा, तो 2001 से लेकर कितने तक का डाटा जाएगा बताइए, 2001 से लेकर कितने तक का डाटा जाएगा, 2001 प्लस 100 माइनस 1, मतलब 2100 तक का डाटा चले जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ए सी के हो जाएगा आपका 1, ठीक है। ये इधर को ट्रांसफर हो रहा है। अब ये इसने डाटा रिसीव कर लिया, अब ये यहाँ से क्या करेगा, डाटा को भेजेगा, ठीक है। अब तो ये सीक्वेंस क्या भेजेगा, सीक्वेंस नंबर बताइए क्या भेजेगा ये, बताइए सीक्वेंस नंबर क्या भेजेगा। 600 तक तो इसने भेज ही दिया, 601 मांग रहा है तो 601 ही भेजेगा, ठीक है। साथ में भेजेगा ए सी के 1, एक्नॉलेजमेंट 1 और एक्नॉलेजमेंट नंबर। एक्नॉलेजमेंट नंबर कितना भेजेगा बताइए, कितना चाहिए होगा इसको। सीक्वेंस इसने दो, 2001 अचीव कर लिया है, ले लिया है डाटा 2001 से, इसको कितना मिल गया है, 2001 से लेकर आपका 2100 तक मिल गया है। तो अब ये क्या मांगेगा, 2101 मांगेगा, 2101, ठीक है, ये मांगेगा, ठीक है। अब ये फिर से इसके पास क्या करेगा, डाटा को भेजेगा। तो यहाँ पर यह क्या भेजेगा, सबसे पहले भेजेगा सीक्वेंस नंबर। सीक्वेंस नंबर क्या आएगा बताइए? सीक्वेंस नंबर आएगा टू वन जीरो वन, जो मांगा था वही भेजा है। एक्नॉलेजमेंट आज फ्लैग आ जाएगा वन, और एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होगा? अब इसको कौन सा डाटा चाहिए, ठीक है, कौन सा डाटा चाहिए इसको? 601 वाला इसने भेज दिया था, तो इसके बाद कितना आएगा? 601 से लेकर 700 तक का डाटा आ गया होगा, ठीक है। तो अब ये 701 मांगेगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्या कर रहा है ये, इसका बफर, बफर जो आपका MSS था वो नहीं भरा, एप्लीकेशन ने भेजा ही नहीं, तो इसने बफर नहीं भेजा, ठीक है, मतलब इसने डाटा नहीं भेजा, ये सिर्फ क्या कर रहा है, वेट कर रहा है। और यहाँ पर क्या होता है, एक टाइमर आपका स्टार्ट हो जाता है जब भी आप डाटा को सेंड करते हैं, कितने टाइम पे आपका एक्नॉलेजमेंट आ जाना चाहिए, ठीक है, वरना वो ये समझता है कि पैकेट लॉस हो चुका है, ठीक है। तो अगर ये टाइमर के अंदर अंदर, टाइमर के अंदर अंदर ये बफर भर गया, ठीक है, मतलब MSS भर गया, ठीक है, डाटा सारा भर गया, भेजने लायक डाटा भर गया तो भेज देगा। अगर नहीं भरा, मैं मान के चल रहा हूँ नहीं भरा ये डाटा, ठीक है, तो वो क्या करेगा, प्योर एक्नॉलेजमेंट भेज देगा। प्योर एक्नॉलेजमेंट में क्या करेगा, सबसे पहले भेजेगा सीक्वेंस नंबर जो रिसीव करना चाहेगा। सीक्वेंस नंबर कौन सा अचीव करने का बताइए। इसके बाद कितना आ गया था, टू वन जीरो वन वन से लेकर आपका बाईस सौ तक आ गया होगा, तो ये बाईस सौ एक मांगेगा। कितना मांगेगा, बाईस सौ एक, और यहाँ पर ए सी के भेजेगा वन, ठीक है, और एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर, एक्नॉलेजमेंट नंबर भेजेगा ये कितना, सेवन, नहीं सॉरी मैंने सीक्वेंस नंबर ये क्यों लिख दिया, सॉरी सॉरी। तो देखिए इस केस में क्या होगा, प्योर एक्नॉलेजमेंट जाएगी, तो क्या भेजेगा, सबसे पहले सीक्वेंस नंबर भेजेगा। सीक्वेंस नंबर क्या भेजेगा, 600 से लेकर 700 तक चलेगी, तो 701 भेजेगा, क्योंकि एक्नॉलेजमेंट कितनी आई है, 701 की 701 भेजेगा। ए सी के भेजेगा, ए सी के वन, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट गई है सिर्फ सीक्वेंस नंबर 701 भेजेगा, डाटा एक भी नहीं गया, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर कितनी आ जाएगी, एक्नॉलेजमेंट नंबर कितनी आ जाएगी, बाईस सौ, बाईस सौ एक, ठीक है, ये चले गया। अब मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, एक्नॉलेजमेंट भेज दी, अब इसका बफर भर चुका है, अब भर चुका है तो उसके बाद ये डाटा भेज रहा है। अब इसने डाटा भेजा, पेन थोड़ी सी चेंज कर लेते हैं, इसने डाटा भेजा। अब अब ये डाटा भेज रहा है तो ये सबसे पहले क्या करेगा, सीक्वेंस नंबर, सीक्वेंस नंबर क्या लेगा, 701 ही लीजिएगा। अब आप बोलेंगे एक्नॉलेजमेंट नंबर कोई भी सीक्वेंस नहीं खाता, इसलिए यहाँ पर 701 का 701 ही जा रहा है, ठीक है। और एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या भेज देगा, वन भेज देगा, और एक्नॉलेजमेंट नंबर भी आपका भेज देगा ए सी के वन, ये कितने देगा, बाईस सौ एक। अब इसने 100 बाइट का डाटा भेज दिया। अब यहाँ से ये इसको रिसीव कर लेगा, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, अपना सीक्वेंस नंबर भेजेगा, ठीक है। अब, अब कौन सा सीक्वेंस नंबर भेजेगा बताइए, जो ये सेंड करेगा।
सेंड कौन सा करेगा, बाईस, इक्कीस सौ तक आ चुका था, बाईस सौ एक मांग रहा था तो बाईस सौ एक भेजेगा, ठीक है। और साथ में इक्कीस ए सी के हो जाएगा वन, और एक्नॉलेजमेंट नंबर कितना होगा, A C acknowledgement number, acknowledgement number हो जाएगा आपका कितना चलेगा, सात सौ, सात सौ एक से लेकर कितने तक, आठ सौ तक चलेगा आपका यहाँ, तो ये आठ सौ एक मांगेगा, ठीक है। तो इस तरीके से डाटा ट्रांसफर होगा। अब टर्मिनेट कैसे होगा वो देख लीजिए। तो यहाँ पर से हमें ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। इसको मैं नोट कर लेता हूँ, ठीक है, कि क्या था सीक्वेंस नंबर आपका, चलिए इसको देख लेंगे अभी। ये सेंडर है आपका, ये आपका रिसीवर है, ठीक है। अब देखिए एक्नॉलेजमेंट जब यहाँ पर टर्मिनेट करना होता है उससे पहले कुछ हमें स्लाइड पढ़नी पड़ेंगी, तो स्लाइड को पढ़ लेते हैं। देखिए जो फिन फ्लैग होता है, हम लोग जब भी टर्मिनेट करते हैं तो कौन सा फ्लैग यूज़ करते हैं, fin flag. Fin flag one का मतलब है कि मैं टर्मिनेट करना चाहता हूँ। जैसे ये वन हो जाएगा इसका मतलब वो जो भी इसको भेज रहा है, क्लाइंट भेजे चाहे आपका सर्वर भेजे, वो कनेक्शन को टर्मिनेट करना चाहता है, ठीक है। जैसे ये फ्लैग वन भेज देता है तो यहाँ पर उसके साथ साथ सीक्वेंस नंबर भी जाता है, ठीक है। और फिर जैसे ही वो भेज देगा, जैसे ये आपका सेंडर है, ये आपका रिसीवर है, ये सेंडर है, रिसीवर है, इसने फिन वन भेजा, फिन वन भेजा, उसके बाद ये वेट करेगा। ये कौन सी स्टेट में आ जाएगा, फिन वेट वन वाली स्टेट में आ जाएगा। इस स्टेट में क्या करता है वो क्लाइंट के एक्नॉलेजमेंट का वेट करता है। किसका वेट करेगा, waiting for acknowledgement for from the server, मतलब जो हमारा रिसीवर है उसके एक्नॉलेजमेंट का वेट करेगा। फिर A C K of fin, A C K of fin मतलब यहाँ पर जो सर्वर होगा वो रिसीव कर लेगा फिन का सेगमेंट, उसने फिन सेगमेंट रिसीव कर लिया, अब वो एक्नॉलेजमेंट सेंड कर रहा है अपनी बैक टू क्लाइंट, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करेगा, अपनी फिन भेजेगा और साथ में क्या भेजेगा, अपना एक्नॉलेजमेंट, ये आपका सीक्वेंस नंबर भेजेगा। अब ये क्यों सीक्वेंस नंबर भेज रहा है, क्योंकि ये डिमांड कर रहा है कि मैं कनेक्शन नहीं बनाना चाहता। अभी रिसीवर ने ऐसा कुछ नहीं कहा, रिसीवर कह रहा है मैं तो भेज सकता हूँ भाई, और मैं भेजूंगा तो मैं इस सीक्वेंस नंबर का डाटा भेजूंगा, इसलिए यहाँ पर सीक्वेंस नंबर वो भेजता है, ठीक है। उसके बाद वो कौन सी स्टेट में चलता है, फिन वेट टू वाली स्टेट में। Once a client receive acknowledgement, अगर उसने एक्नॉलेजमेंट रिसीव कर ली फिन वाली, तो it's move to fin two वाली स्टेट। फिन टू स्टेट में क्या होता है कि वो वेट करता है कि सर्वर कब अपना फिन सेगमेंट भेजेगा, मतलब अब सर्वर कब बोलेगा कि मैं टर्मिनेट टर्मिनेट करना चाहता हूँ कनेक्शन, ठीक है। ये वही वाली बात हो गई कि आपने मैसेज कर दिया ब्रेकअप, आप वेट कर रहे हैं किसी चीज़ का, उसके देखने का, आप उसने देख लिया, अब उसका रिप्लाई आ रहा है, ठीक है, रिप्लाई आया उसका कि ठीक है क्यों वाई वाई इसलिए पूछ रहा है वो, फिर आपने बोला कोई रीज़न दिया आपने, ठीक है। उसके बाद अब उसके ब्रेकअप का आप वेट कर रहे हैं कि वो बोलेगी कि ब्रेकअप, तो कौन सी स्टेट में आप, फिन वेट टू वाली स्टेट में। फिर सर्वर क्या करेगा, फिन भेज देगा, मतलब सर्वर भी अब क्या कर रहा है, रेडी है कनेक्शन को टर्मिनेट करने के लिए, ठीक है। इतना समझ गए कि कौन सा फ्लैग लगेगा, फिन फ्लैग लगेगा बस, ठीक है। इसमें एक एक्स्ट्रा फिन फ्लैग लगता है। अब यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि कैसे हो रहा है। पहले हमें कुछ इन्फॉर्मेशन लिख लो, जैसे सीक्वेंस नंबर, ठीक है, और यहाँ पर आएगा फिन फ्लैग, फिन फ्लैग हो जाएगा आपका वन, ठीक है, और साथ में एक्नॉलेजमेंट नंबर भी आएगा।
एक्नॉलेजमेंट नंबर और ए सी के वन, ठीक है। तो यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या भेजी थी, ठीक है, यहाँ पर ये अचीव हुआ था, तो एक्नॉलेजमेंट नंबर कितनी भेजेगा अब ये, बाईस सौ वाला आ गया था, तो मतलब इसके बाद बाईस सौ एक से लेकर कितने तक का, तेईस सौ तक का डाटा आ गया होगा, ठीक है। तो तेईस सौ एक वाली क्या कह देगा, तेईस सौ एक वाली ये एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, ठीक है। तेईस सौ एक वाले एक्नॉलेजमेंट भेज दी, क्योंकि यहाँ पर देखिए जैसे इसने डाटा भेजा उसके बाद ये टर्मिनेट करना चाहता है कनेक्शन, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक्नॉलेजमेंट भेज देगा। अब इसी में एक ही कनेक्शन में, एक ही डाटा में वो एक्नॉलेजमेंट नंबर भेज दे रहा है, जिससे ये पता चल जा रहा है रिसीवर को हाँ कि मेरा ये पैकेट पहुंच चुका है, तेईस सौ तक पैकेट पहुंच चुका है। उसके बाद वो क्या कर रहा है, फिन वन भी भेज दे रहा है, मतलब मैं ये वो करना क्या चाह रहा है कि टर्मिनेट करना चाह रहा है, ये भी बता दे रहा है, ठीक है। और यहाँ पर सीक्वेंस नंबर, सीक्वेंस नंबर क्या आएगा बताइए, सीक्वेंस नंबर आएगा आपका आठ सौ एक, आठ सौ एक कितना आएगा, आठ सौ एक, आठ सौ एक आएगा, ठीक है। अब ऐसा क्यों, क्योंकि मान लीजिए अभी टर्मिनेट, टर्मिनेट कर रहा है, ठीक है, टर्मिनेट के लिए आपने बोला टर्मिनेट करा, उसका दोबारा डाटा भेजना है तुरंत, एक दो सेकंड बाद या दोबारा से डाटा भेजना है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा आपका फिर से सीक्वेंस नंबर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर से ये भेज रहा है आठ सौ एक, इसने भेजा, ठीक है। अब यहाँ पर दो कंडीशन बनेंगी रिसीवर की, रिसीवर की दो कंडीशन कौन सी बनेगी, या तो ये टर्मिनेट करना चाहता होगा या तो ये नहीं करना चाहता होगा टर्मिनेट। अगर टर्मिनेट करना चाहता होगा तो क्या डाटा भेजेगा और टर्मिनेट नहीं करना चाहता होगा तो क्या डाटा भेजेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले भेजेगा सीक्वेंस नंबर, ठीक है, सीक्वेंस नंबर किस चीज़ का भेजेगा, तेईस सौ एक भेजेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये चीज़ देखिएगा कि कोई भी डाटा नहीं गया है, ठीक है, कोई भी डाटा नहीं गया है, तो यहाँ पर सीक्वेंस नंबर सिर्फ आठ सौ एक जा रहा है और कोई बाइट कंज्यूम नहीं होगी। और फिन क्या करता है, फिन भी आपका एक बाइट को कंज्यूम करता है। अगर फिन इज इक्वल टू वन हुआ तो ये क्या करेगा, वन सीक्वेंस को, वन सीक्वेंस मतलब वन बाइट कंज्यूम होगी, वन सीक्वेंस आपका कंज्यूम हो जाएगा, ठीक है। अगर वन होता है तो, जीरो होता है तो नहीं होगा। तो यहाँ पर सीक्वेंस नंबर क्या आ जाएगा, तेईस सौ एक आ जाएगा। और ये अभी टर्मिनेट नहीं करना चाहता तो ये अपना फिन नहीं भेजेगा, सिर्फ क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट भेजेगा वन। और यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या आएगा, आठ सौ दो, आठ सौ दो, आठ सौ दो क्यों आया, क्योंकि आठ सौ एक था, फिन ने एक ले लिया, एक ने एक सीक्वेंस ले लिया, तो अब ये जो एक्सेप्ट करेगा सीक्वेंस नंबर वो आठ सौ दो वाला मांगेगा, ठीक है। अगर ऐसा नहीं होता कि ये भी अपना टर्मिनेट करना चाहता तो किस तरह से डाटा भेजता, देखिए सीक्वेंस नंबर भेजता तेईस सौ एक, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट भेजता ए सी के वन करके भेजता फ्लैग, और एक्नॉलेजमेंट नंबर भेजता आठ सौ दो, और यहाँ पर ये क्या करता, फिन भेज देता वन।
फिन भेज देता वन, ठीक है। और अब क्या करेगा, सेंडर इसका रिप्लाई करेगा, ठीक है। सेंडर क्या भेजेगा, सीक्वेंस नंबर 802 इसने भेजा, ठीक है। और ये साथ में क्या करेगा, एक्नॉलेजमेंट भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट, और एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होगा, अब एक्नॉलेजमेंट नंबर हो जाएगा आपका 2302, ठीक है। कितना हो जाएगा, 2302, क्योंकि यहाँ पर जब इसने ये सीक्वेंस भेजा, ठीक है, यहाँ पर फिन वन था तो वहाँ पर फिन वन क्या करेगा, एक सीक्वेंस खा जाएगा, तो यहाँ पर 2302 यहाँ पर ये भेजेगा। तो यहाँ पर अब आपका Termination टर्मिनेट हो चुका, यहाँ पर जो आपका कनेक्शन था वो टर्मिनेट प्रॉपरली हो चुका है, ठीक है। ये चीज़ समझ गए। तो इस तरीके से आपका कनेक्शन स्टेबलाइज होता है, इस तरह से डाटा भेजा जाता है और इस तरह से आपका कनेक्शन बनता है, ठीक है। तो कनेक्शन बनना, डाटा भेजना और Termination तीनों ही हमने सीख लिया है, ठीक है। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा, यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks 2.0, जहाँ पर मैं B.TECH के वो सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ जो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो गेट हो, चाहे वो इसरो हो, चाहे वो आपका पी एस यूज़ हो। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी playlist को जरूर चेकआउट कीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.